नमस्कार साथियों, मैं सवाई सिंह एक बार पुनः anvira education YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। साथियों, आज हम पढ़ने वाले हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, स्पेशली खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, साथ ही अलाउद्दीन खिलजी के महत्वाकांक्षी अभियान राजपुताना को जीतने के लिए जो इन्होंने जो अभियान किया उसके बारे में पढ़ेंगे। स्वाभाविक सी बात है, अगर राजपुताना का अभियान पढ़ेंगे अलाउद्दीन खिलजी का तो राजस्थान के केसरिया, राजस्थान के साके, जौहर, अर्ध शाके आदि के बारे में भी गहन विश्लेषण या जानकारी हमें पढ़ने को मिलेंगी। चूंकि अलाउद्दीन खिलजी जो हैं, इन्होंने राजपुताने को जीतने का इनकी जो महत्वाकांक्षी योजना है उसके बारे में भी गहन विश्लेषण करने जा रहे हैं। तो शुरू करने जा रहे हैं हम खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बात कर लेते हैं तो अलाउद्दीन खिलजी का सर्वप्रथम हम कार्यकाल देख लेते हैं, उसके बाद में हम इनकी उपाधि देख लेते हैं। तो अलाउद्दीन खिलजी का कार्यकाल हमें देखने को मिलता है बारह सौ छियानवे से लगाकर तेरह सौ सोलह ईस्वी। अगर बात करें अलाउद्दीन खिलजी की उपाधि, तो उपाधि इनकी जो देखने को मिलती है यह है आपके सिकंदर ए शानी। सिकंदर ए सानी अलाउद्दीन खिलजी की उपाधि, अर्थात इसे दूसरा सिकंदर भी कहते हैं, सिकंदर महान की उपाधि भी दी जाती क्योंकि विश्व विजेता बनने का ख्वाब इन्होंने भी देखा था। तो अलाउद्दीन खिलजी की उपाधि के बारे में हमने बात कर ली है। अब हम बात कर लेते हैं अलाउद्दीन खिलजी की पत्नियों के बारे में। चूंकि अलाउद्दीन खिलजी की एक से अधिक पत्नियां थी, तो सबसे पहले जो नाम हमें निकलकर सामने आता है अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी का, तो वो नाम बताया जाता है मल्लिका ए जहां। मल्लिका ए जहां। सवाल पूछा जा सकता है मल्लिका ए जहां जो अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी बताई जाती है, ये किसकी पुत्री बताई जाती है? तो ये पुत्री बताई जाती है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की। चूंकि अलाउद्दीन खिलजी के चाचा की लड़की से ही पहला निकाह किया गया है अलाउद्दीन खिलजी ने। बाद में दूसरी पत्नी का अगर जिक्र हम बात करें तो दूसरी पत्नी का नाम बताया जाता है मेहरू। अब मेहरू जो है यह किसकी बहन बताई जाती है? तो अलाउद्दीन खिलजी की सेना के अंदर एक सेनाध्यक्ष बताया जाता है जिसका नाम बताया जाता है अलप खां। अलप खां, अलप खां जो है इसकी बहन बताई जाती है मेहरू। तीसरी जो पत्नी बताई जाती है वो बताई जाती है कमला। कमला जो पत्नी बताई जाती है ये गुजरात के शासक कर्ण की पहली पत्नी हुआ करती थी, कर्ण की पत्नी हुआ करती थी। जब गुजरात के ऊपर अटैक हुआ है अलाउद्दीन खिलजी का, तो लूट खसोट के साथ में कर्ण जो शासक था इसने अपनी पुत्री और पत्नी कमला को किसके सुपुर्द कर दिया? अलाउद्दीन खिलजी की सेना के सुपुर्द कर दिया। अगर बात करें पुत्री की, अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री का अगर जिक्र आए तो नाम आता है फिरोजा। क्या नाम आता है? फिरोजा के नाम से इसे जाना जाता है। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पढ़ रहे हैं तो अलाउद्दीन खिलजी को चाचा जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा एक चाकर नौकर पेश किया गया, प्रस्तुत किया गया, गिफ्ट के तौर पर दिया गया, उसका नाम बताया जाता है मलिक काफुर। चाकुर चाकर का क्या नाम बताया जाता है? मलिक काफुर। मलिक काफुर बताया जाता है आपके अलाउद्दीन खिलजी के चाकर का, जो एक गे था, गे का मतलब होता है हिंजड़ा बताया जाता है ये, और अनैतिक संबंध भी बताए जाते हैं अलाउद्दीन खिलजी के साथ में। बात कर लेते हैं अलाउद्दीन खिलजी जो हैं इनके सेनाध्यक्षों के बारे में बात कर लेते हैं। तो सेनाध्यक्षों की जब हम बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी की, तो सबसे पहले नाम आता है अलप खां। क्या नाम आता है? अलप खां। दूसरा जो सेनाध्यक्ष है उसका नाम नुसरत खां। तीसरा जो सेना अध्यक्ष बताया जाता है उसका जो नाम बताया जाता है वो बताया जाता है आपके उलुग खां। उलुग खां के अलावा एक और नाम बताया जाता है जिसे मलिक काफूर के नाम से भी जाना जाता है। मलिक काफूर के बारे में हम ऑलरेडी पहले बात कर चुके हैं। और एक और अन्य सेना अध्यक्ष बताया जाता है जिसे मोहम्मद शाह के नाम से जाना जाता है। साथियों, हम अलाउद्दीन खिलजी और राजपुताना अभियान पढ़ रहे हैं, तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा राजपुताने के ऊपर पहला जो अटैक किया गया है उसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। तो सर्वप्रथम जानकारी निकलकर सामने आती है आपके रणथम्भोर की। किसकी? रणथम्भोर के बारे में सर्वप्रथम हम पढ़ने वाले हैं। रणथम्भोर जो है इसे रणतपुर के नाम से भी जाना जाता है। अब रणथम्भोर स्थित जो दुर्ग बताया जाता है, दुर्गों की किस श्रेणी में आता है रणथम्भोर का दुर्ग? तो रणथम्भोर दुर्ग जो बताया जाता है इसे एरण दुर्ग के नाम से जाना जाता है। एरण दुर्ग का अर्थ क्या होता है? एरण दुर्ग वह दुर्ग जो कंटीली झाड़ियां, उबड़ खाबड़, गहरी खाइयां आदि से सुसज्जित, अर्थात उसके पास में जाने के लिए कंटीली झाड़ियां, उबड़ खाबड़ जो खड्डे हैं उनको पार करके जाना पड़ता है। चूंकि रणथम्भोर का जो दुर्ग है यह पास में जाने के बाद में ही दिखता है, इतनी कंटीली झाड़ियां इसके इर्द गिर्द बताई जाती है, अर्थात रणथम्भोर दुर्ग को अभेद दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। अब रणथम्भोर के बारे में पढ़ रहे हैं तो रणथम्भोर दुर्ग की पहले हमने ऐतिहासिक जानकारी ले ली है। तो रणथम्भोर दुर्ग जो है, इस दुर्ग का एक कुंजी भी हुआ करती थी, इसको किस दुर्ग के नाम से जाना जाता है? तो रणथम्भोर दुर्ग की जो कुंजी बताई जाती है इसे जैन दुर्ग के नाम से जाना जाता है। किस दुर्ग के नाम से? जैन दुर्ग के नाम से जाना जाता है। अब जैन दुर्ग जो है इसे रणथम्भोर दुर्ग की कुंजी के नाम से जाना जाता है। और जैन दुर्ग से संबंधित एक सैनिक का जिक्र हमें पढ़ने को मिलता है, नाम बताया जाता है गुरुदास सैनी। क्या नाम? गुरुदास सैनी के नाम से भी ये जिक्र हमें पढ़ने को मिलता है। चूंकि अगर रणथम्भोर दुर्ग को जीतना है तो कुंजी को जीतना बहुत ही जरूरी बताया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर दूसरा उदाहरण बता देता हूं, जैसे जालोर, जैसे मारवाड़।
कि मारवाड़ दुर्ग की कुंजी, मारवाड़ की कुंजी बताया जाता है आपके गढ़ सिवाना, और जालोर का भी कुंजी जो जिसे कहा जाता है उसी सिवाना के नाम से जाना जाता है। उसी प्रकार रणथंभौर की डिटेल भी हमें पढ़ने को मिलती है। तो रणथंभौर के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो स्वाभाविक सी बात है पहले हमें इसके वंश के बारे में बात करेंगे। तो वंश बताया जाता है चौहान अर्थात चाहमान वंश। कौन सा? चौहान वंश। और चौहान वंश की जो कुलदेवी बताई जाती है उसे शाकंभरी देवी के नाम से जाना जाता है। चौहान वंश जो है यह अजमेर से निकला है और अजमेर में पृथ्वीराज चौहान की हत्या करने के बाद में पुत्र गोविंद देव जो है यह रणथंभौर आकर चौहानों की दूसरी शाखा स्थापित करता है। और रणथंभौर के चौहान जो हैं इसी शाखा में हमें वीर पुरुष का नाम पढ़ने को मिलता है जिसे हमीर देव चौहान के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? हमीर देव चौहान। हमीर देव चौहान के नाम से जाना जाता है। अगर हमीर देव चौहान से संबंधित ऐतिहासिक स्रोत की बात करें तो सर्वप्रथम जो ग्रंथ हमें पढ़ने को मिलता है उसका नाम हमीर हट। हमीर हट की रचना किसने की? तो नाम आता है चंद्रशेखर। दूसरा जो ग्रंथ पढ़ने को मिलता है उसका नाम है हमीर रासो। हमीर रासो की रचना करने वाले जोधराज या सारंगधर के नाम से जाने जाते हैं। और तीसरा ऐतिहासिक जो स्रोत हमें देखने को मिलता है हमीर देव चौहान के बारे में, उसको बताया जाता है हमीर महाकाव्य। हमीर महाकाव्य की रचना जो है नयनचंद सूरी के द्वारा की गई थी। तो रणथंभौर दुर्ग के ऊपर जो अटैक होता है अलाउद्दीन खिलजी का, यह होता है 1301 ईस्वी के अंदर। चूंकि हम रणथंभौर दुर्ग की ऐतिहासिक डिटेल जान रहे हैं तो हमीर देव चौहान के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी पढ़ने को मिलती है। हमीर देव चौहान जो बताया जाता है यहाँ का वीर पुरुष, इसके बारे में इतिहासकारों ने रचनाएं भी लिखी है। कहा जाता है हमीर देव चौहान के बारे में कि सिंह सवन शत पुरुष वचन कदली फलत एक बार, त्रिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। अर्थात अगर हमीर देव चौहान ने हट पकड़ ली है तो उस बात को, उस कार्य को संपूर्ण करके ही छोड़ेगा। चूंकि अलाउद्दीन खिलजी के बारे में थोड़ी सी जानकारी अब हम ले लेते हैं। अलाउद्दीन खिलजी जो है, अलाउद्दीन खिलजी की सेना अटैक करने गई है गुजरात के ऊपर। किसके ऊपर? गुजरात। अब गुजरात में स्वाभाविक सी बात है जो अटैक ज्यादातर हुए हैं वह सोमनाथ मंदिर के ऊपर हुए। किसके ऊपर? सोमनाथ मंदिर, भगवान शिव को समर्पित सोमनाथ मंदिर। यहाँ पर जो शिवलिंग है चंद्रमा के द्वारा स्थापित किया गया था और आधुनिक जो मंदिर है इसे सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा निर्मित करवाए गए, आधारशिला रखी गई थी। तो सोमनाथ मंदिर के ऊपर जब अलाउद्दीन खिलजी की सेना ने लूटपाट मचाई है और यहाँ से जो लूट का माल, लूट का जो माल हाथ लगा है, लूट का माल तो सोमनाथ मंदिर के ऊपर जो अटैक देखने को मिलता है अलाउद्दीन खिलजी का, इसमें जो प्रमुख सेना नायक बताए जाते हैं उसमें एक नाम आता है उलुग खां। क्या नाम? उलुग खां। और दूसरा नाम आता है मोहम्मद शाह। क्या नाम? मोहम्मद शाह। अब मोहम्मद शाह और उलुग खां जो सेना अध्यक्ष बताए जाते हैं, बहुत सारा लूट का धन लेकर ये है वापस जब आते समय मोहम्मद शाह जो बताए जाते हैं, इनके दिल के अंदर खराबी उत्पन्न हुई, अर्थात इन्होंने बगावत कर ली और लूट का जो लूटा हुआ माल है उसमें से पांच प्रतिशत, कितना? पांच प्रतिशत जो माल है अपने पास में रख लिया। जब ये खबर पड़ी है अलाउद्दीन खिलजी को, तो मोहम्मद शाह को किसी भी हालत के अंदर जीवित पकड़कर उसको सजाए मौत निर्धारित कर दी गई थी। अब मोहम्मद शाह जो हैं, एक तो रीजन लूट का माल बताया जाता है इसके ऊपर आक्रमण करने का, और दूसरा रीजन बताया जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी का नाम एक और हमें देखने को मिलता है, जो नाम बताया जाता है चिमना। क्या नाम? चिमना, जो मराठी रानी बताई जाती है, अलाउद्दीन खिलजी की बेगम बताई जाती है। चिमना जो है इसके साथ में अनैतिक संबंध बताए जाते हैं मोहम्मद शाह के, इसके कारण इनके ऊपर अटैक अलाउद्दीन खिलजी का देखने को मिलता है। अलाउद्दीन खिलजी के टोटल लूट लूटे हुए माल का पांच प्रतिशत अपने पास में रखने के कारण क्रोध का भाजक बना है मोहम्मद शाह। अब मोहम्मद शाह यहां से निकलकर अलाउद्दीन खिलजी से बचता बचाता हुआ किसकी शरण में पहुंचा है? हमीर देव चौहान की शरण में पहुंचा है। अब हमीर देव चौहान की शरण में पहुंचा है तो राजपूतों की पांच से सात जो विशेषताएं बताई जाती है उनमें से एक विशेषता की शरणागत वत्सल, शरण में आए किसी भी किसी भी शत्रु को भी यह वत्सल अर्थात उसकी रक्षा करेंगे। तो हमीर देव चौहान ने इस नीति का अवलंबन करते हुए मोहम्मद शाह को शरण दे दी। जब अलाउद्दीन खिलजी का पैगाम पहुंचा हमीर देव चौहान के पास में कि मोहम्मद शाह को हमें सुपुर्द कर दो, तो रणथंभौर स्थित हमीर देव चौहान जो चौहान वंश का शासक बताया जाता है, इसने मोहम्मद शाह को लौटाने से हमेशा के लिए मना कर दिया, चाहे कुछ भी हो। और इसी गतिविधि के आधार पर अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया है रणथंभौर दुर्ग के ऊपर। चूंकि अलाउद्दीन खिलजी का एक और नजरिया रणथंभौर दुर्ग के ऊपर अटैक करने का बताया जाता है, चूंकि अलाउद्दीन खिलजी से पहले जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने भी रणथंभौर दुर्ग के ऊपर अटैक किया था, लेकिन यहाँ पर सफलता हासिल नहीं की। इसी के कारण वह यह वक्तव्य कहते हुए यहां से निकल गया कि ऐसे दुर्गों को मैं मुसलमान के एक बाल, हजारों दुर्गों को मैं मुसलमान के एक बाल के बराबर मानता हूं। और यहां से असफल होकर लौटा था अपने चाचा की असफलता का बदला लेने और चूंकि हमीरदेव चौहान से मोहम्मद शाह को प्राप्त करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर दुर्ग के ऊपर अटैक किया तेरह सौ एक ईस्वी के अंदर। अब रणथंभौर दुर्ग के ऊपर अटैक होने वाला है तो हमीरदेव चौहान जो हैं इसके प्रमुख सेना नायक जो बताए जाते हैं उनका नाम भी हम पढ़ लेते हैं। सेना नायक जो हमें देखने को मिलते हैं हमीरदेव चौहान के, उनमें एक का नाम बताया जाता है रणपाल और दूसरे का नाम बताया जाता है रतिपाल। रणपाल, रतिपाल, इन दोनों ने क्या किया है? हमीरदेव चौहान के साथ में विश्वासघात किया है। क्या किया है? विश्वासघात किया, जिसके कारण रणथंभौर दुर्ग का पहला पहला शाखा हुआ। हमीरदेव चौहान जो है यहाँ पर लड़ते हुए केसरिया कर गए। क्या कर गए? केसरिया कर गए। और हमीरदेव चौहान या फिर रणथंभौर स्थित अगर बात करें जोहर की, तो जोहर करने वाली जो रानी बताई जाती हैं इसे रंगा देवी के नाम से जाना जाता है। इसे रंगा देवी के नाम से भी बताया जाता है इतिहासकारों के द्वारा, और इसे रंग देवी के नाम से भी बताया जाता है। चूंकि भारत के अंदर होने वाले जो संपूर्ण जोहर हैं इनमें पहला जल जोहर जो हुआ है यह हुआ है रणथंभौर स्थित। कहाँ हुआ है? रणथंभौर स्थित पहला जो जल जोहर हुआ है तेरह सौ एक ईस्वी में। अगर पूछ ले केसरिया किसने किया तो हमीरदेव चौहान के द्वारा ये केसरिया किया गया था। और किसके कारण हमीरदेव चौहान के ऊपर अटैक हुआ अलाउद्दीन खिलजी, तो दो रीजन बताए। एक तो चिमना जो पत्नी बताई जाती है, मराठी पत्नी जो बेगम बताई जाती है अलाउद्दीन खिलजी की, इनके साथ में मोहम्मद शाह के अनैतिक संबंध। और दूसरी बात, गुजरात के सोमनाथ मंदिर को जब अटैक किया गया था तो संपूर्ण जो लूटा हुआ माल है उसका पाँच प्रतिशत माल का हिस्सा जो है ये किसने रख लिया है? मोहम्मद शाह ने रख लिया, जिसके कारण अलाउद्दीन खिलजी के क्रोध का भाजक बना मोहम्मद शाह और शरण शरण में चला गया है हमीरदेव चौहान की। और हमीरदेव चौहान ने शरणागत अर्थात शरण में आए हुए शत्रु को भी माफ करने की अपनी विशेषता को जीवित रखा और इसकी रक्षा की। और रक्षा करने के लिए केसरिया करना पड़ा है हमीरदेव चौहान को और जौहर करना पड़ा है रंगा देवी। और अगर पूछ ले हमीरदेव चौहान की पुत्री का जौहर, पुत्री के बारे में पूछे तो नाम आता है पदमला। पदमला इनकी पुत्री का नाम बताया जाता है, जो कुंवारी बताई जाती है। यह अग्नि का जौहर व्रत जो है धारण नहीं कर सकती थी, इसलिए माता रंगा देवी और पदमला पदमला दोनों ने जल जोहर किया। किस तालाब में किया तो नाम आता है पदमला तालाब। तो साथियों अलाउद्दीन खिलजी का पहला अटैक दुर्ग के ऊपर जो होता है, इसके बारे में हमने गहन विश्लेषण कर लिया और इसकी संपूर्ण डिटेल पढ़ ली। अगर पूछ ले विश्वासघात किसने किया तो रणपाल और रतिपाल के नाम यह विश्वासघात आता है। बाद में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा रणपाल रतिपाल को भी खत्म कर दिया गया था। अब हम आगे बढ़ते हैं, रणथम्भोर दुर्ग के ऊपर अटैक पढ़ लिया अलाउद्दीन खिलजी का। अब हम बात कर लेते हैं चित्तौड़ दुर्ग के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं चित्तौड़ दुर्ग के बारे में। चित्तौड़ का जो शाखा हुआ, जोहर हुआ, केसरिया हुआ, उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। रणथंभौर के बारे में हमने बात कर ली है। पूछ सा, साथियों एक बार और बता देता हूं कि अगर पूछ ले कि रणथंभौर की आपातकालीन राजधानी कौन सी बताई जाती है तो उसे जैन दुर्ग के नाम से जाना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं चित्तौड़गढ़ के बारे में। चित्तौड़गढ़ के बारे में बात कर लेते हैं तो चित्तौड़गढ़ के अंदर जो वंश हमें देखने को मिलता है वो है आपके गुहिल वंश। कौन सा? गुहिल वंश। इसकी स्थापना या फिर संस्थापक गुहादत्त को बताया जाता है और इस वंश की स्थापना पाँच सौ ईस्वी के अंदर गुहादित्य के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अगर बात करें शासकों की तो गुहिल वंश के शासकों के अंदर जो छत्तीसवां शासक बताया जाता है चित्तौड़गढ़ का, उसे किस नाम से जाना जाता है? तो शासक का हम नाम लिखने वाले हैं रतन सिंह। क्या नाम? रतन सिंह। रतन सिंह शासक बताया जाता है जिस समय अलाउद्दीन खिलजी का अटैक होता है चित्तौड़गढ़ के ऊपर। और इनकी जो पत्नी हमें देखने को मिलती है, पत्नी का जो नाम या जिक्र हमें पढ़ने को मिलता है, नाम बताया जाता है पद्मावती या पद्मावती पद्मिनी के नाम से जाने जाती है। पद्मिनी जो है ये सिंहल द्वीप के गंधर्व सेन शासक की पत्नी पुत्री बताई जाती हैं और इसको पाने के लिए रतन सिंह ने 11 वर्ष तक एक साधु के भेष में सिंहल द्वीप यानी श्रीलंका में भटकते रहे और गंधर्व सेन की सहमति से पद्मावती और रतन सिंह का विवाह हुआ। रतन सिंह जब पद्मावती को लेकर चित्तौड़गढ़ पहुंचे हैं तो पद्मावती का रूप लावण्य और इनकी जो दक्षता है इसकी चर्चाएं चारों तरफ फैलने लगी हैं। चित्तौड़गढ़ के अंदर एक बहुत ही सलाह कुख्यात सलाहकार रहता था जिसका नाम बताया जाता है राघव चेतन। क्या नाम? राघव चेतन जो है यह खुफिया नजरिए से देखता था हर एक गतिविधि को और इसके बारे में जब डिटेल पता चल गई है रतन सिंह को तो रतन सिंह ने राघव चेतन को भरे दरबार से बाहर निकाल दिया। अब राघव चेतन जो है यह निकल कर सीधा पहुंचा है अलाउद्दीन खिलजी के पास में। अलाउद्दीन खिलजी को पद्मावती के रूप लावण्य के बारे में बताया, साथ ही चित्तौड़गढ़ और मेवाड़ जो परगना बताया जाता है इसके धन धान्य और वैभवपूर्ण स्थिति के बारे में भी इसने अवगत कराया और इसके बदौलत ही अलाउद्दीन खिलजी का जो अटैक हमें देखने को मिलता है चित्तौड़ के ऊपर, यह देखने को मिलता है अटैक अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो अटैक होता है चित्तौड़गढ़ के ऊपर, ये समय बताया जाता है तेरह सौ एक ईस्वी।
1301 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, सॉरी 1303 ईस्वी के अंदर अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा चित्तौड़गढ़ के ऊपर अटैक किया जाता है। अब चित्तौड़गढ़ के ऊपर जब ये अटैक किया जाता है तो इस युद्ध के अंदर केसरिया करने वाला जो बताया जाता है, तो केसरिया किया था रतन सिंह व रतन सिंह के साथ में जो प्रमुख वीर योद्धाओं का नाम भी हमें देखने को मिलता है, एक का नाम बताया जाता है गोरा और दूसरे का नाम हमें देखने को मिलता है बादल, जो चाचा और भतीजा हुआ करते थे। गोरा जो है यह ऑलरेडी 85 ईयर ओल्ड यानी बुढ़ा बताया जाता, लेकिन रक्त जो है इसके अंदर भी वीर शिरोमणि रक्त दौड़ता था इनकी रगों के अंदर, जिसके कारण मुगलों को या तुर्कों जो भी अलाउद्दीन खिलजी बताया जाता है इसकी सेना के छक्के छुड़ाने में कामयाब रहे थे गोरा और बादल। अगर बात करें जौहर की, तो जौहर जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर जौहर किया है वो किया है पद्मावती ने। पद्मावती ने जौहर किया है और लगभग कई इतिहासकार 1300 रानियां बताते हैं, कई इतिहासकार वीरांगनाएं बताते हैं तीन हजार, तीन हजार वीरांगनाओं के साथ में पद्मावती ने अलाउद्दीन खिलजी की बुरी नजर से बचने के लिए अपने आप को आग के हवाले कर दिया। और यह जो जौहर बताया जाता है कब हुआ, यह अग्नि जौहर यह 1303 ईस्वी का बताया जाता है। कब बताया जाता है? 1303 ईस्वी का यह अग्नि जौहर बताया जाता है। चूंकि साथियों अगर चित्तौड़गढ़ के दुर्ग के ऊपर अलाउद्दीन खिलजी का जो अटैक होता है तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग को जीतकर अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा चित्तौड़गढ़ का जो नाम रखा जाता है, ये नाम कई बार पूछा जाता है, तो चित्तौड़गढ़ का नाम रखा जाता है खिजराबाद। खिजराबाद क्यों नाम रखा जाता है? अलाउद्दीन खिलजी के एक पुत्र का नाम खिजर खां बताया जाता है। खिजर खां और देवल रानी की प्रणय गाथा किसने लिखी, ये सवाल भी कई बार पूछा गया, अमीर खुसरो के द्वारा। किसके द्वारा? अमीर खुसरो के द्वारा ये प्रणय गाथा लिखी गई। तो चित्तौड़गढ़ को जीतकर चित्तौड़गढ़ का क्या नाम रखा गया? खिजराबाद नाम रखा गया। संपूर्ण ऐतिहासिक जानकारी हम राजस्थान इतिहास जब हम पढ़ेंगे उस समय इसको गहन विश्लेषण के साथ में आगे बढ़ाएंगे। साथियों अलाउद्दीन खिलजी का चित्तौड़गढ़ अभियान हमने पढ़ लिया है, आगे बात कर लेते हैं अलाउद्दीन खिलजी का जो अटैक होने वाला है वह होने वाला है जालोर के ऊपर। लेकिन जालोर का जो इतिहास हम पढ़ने वाले हैं, जालोर का इतिहास, जालोर का इतिहास हम पढ़ लेते हैं। तो जालोर के अंदर जो वंश पनपा है उसके बारे में भी जानकर, जानकारी ले लेते हैं। जालोर में जो वंश पनपा है उसे सोनगरा चौहान के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? सोनगरा चौहान।
सोनगरा चौहान के नाम से जाना जाता है। अब सोनगरा चौहान जो है इसका मूल पुरुष कौन सा देखने को मिलता है, ये जानकारी भी कई बार हमसे पूछी जाती है। तो मूल पुरुष देखने को जो मिलता है उसे कीतु एक महान शासक के नाम से जाना जाता है। तो जब हम राजपूताना पढ़ते हैं तो यहाँ पर पड़ता है पाली, और पाली में एक जगह पड़ती है जिसको कहते हैं नड्यूल। क्या कहते हैं? नड्यूल अर्थात नाडोल। नाडोल कहाँ, कौन सी माता का मंदिर प्रसिद्ध है? तो नाम आता है आशापुरा माता का। और यहीं पर स्थित ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी का एक अभिलेख है जिसे मकराना शिलालेख, सॉरी शिलालेख, मकराना शिलालेख के नाम से जाना जाता है, जिसमें सोना सोनगरा चौहान की वंशावली का जिक्र भी हमें पढ़ने को मिलता है। साथियों जब हम सोनगरा चौहान के वंशावली की बात करें तो सबसे पहले नाम आता है अलहण का। किसका? अलहण का। दूसरा नाम आता है कीर्तिपाल का, कीर्तिपाल। और तीसरा जो नाम हमें देखने को मिलता है वो आता है आपके समर सिंह का। समर सिंह के बाद में जो नाम देखने को मिलता है महत्वपूर्ण शासक का, उसका नाम उदय सिंह। उदय सिंह के बाद में नाम आता है चोचिंग देव। और चोचिंग देव के बाद में जो नाम देखने को मिलता है जालोर इतिहास के अंदर वो है आपके कान्हड़ दे सोनगरा। कान्हड़ दे सोनगरा के नाम से जाना जाता है। और कान्हड़ दे सोनगरा जो है इनके पुत्र का नाम बताया जाता है वीरमदेव सोनगरा। क्या नाम? वीरमदेव सोनगरा। और सबसे प्रसिद्ध जो ख्यातिपूर्ण शासक बताया जाता है वो कान्हड़ दे बताया जाता है। चूंकि नाडोल स्थित, सॉरी मकराना का जो शिलालेख हमें देखने को मिलता है, इसमें जो चौहान वंश का शासक की जो संपूर्ण डिटेल हमें पढ़ने को मिलती है, नाम आता है कीर्तिपाल। कीर्तिपाल जो है इस वंश का मूल पुरुष बताया जाता है। डिटेल हमें पढ़ने को मिलती है मकराना शिलालेख के अंदर। मकराना शिलालेख जो ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी की डिटेल बताता है, इसमें यह लिखा है कि केतु एक महान शासक जो शैव धर्म का अनुयायी बताया जाता है। किस धर्म का? शैव धर्म का अनुयायी हमें देखने को मिलता है। अब हम साथियों बात कर रहे हैं जालोर इतिहास की, तो जालोर इतिहास के अंदर हमें ये देखने को मिलता है कि जालोर का जो दुर्ग बताया जाता है जिसे श्रवणगढ़ दुर्ग के नाम से जाना जाता है, तो कोई अटैकर अगर जालोर दुर्ग के ऊपर अटैक करेगा तो सर्वप्रथम इसकी, इस दुर्ग की कुंजी किसे कहा जाता है, ये सवाल भी पूछा जाता है। तो नाम आता है सिवाना का। सिवाना का जो दुर्ग है जिसे कुंभाना दुर्ग भी कहते हैं, कुंभड़ दुर्ग भी कहते हैं, और इसे जालोर और मारवाड़ की संकटकालीन राजधानी भी कहा जाता है। तो चूंकि अलाउद्दीन खिलजी जो है ये अटैक करने वाला है जालोर के ऊपर, तो अलाउद्दीन खिलजी के अटैक करने का उद्देश्य क्या बताया जाता है, तो साथियों बताना चाहूंगा आपको कि दिल्ली से निकली हुई शाही सेना जो है इसका आम रास्ता हुआ करता था नागौर, नागौर से जोधपुर से होते हुए, सिवाना से होते हुए, जालोर होते हुए ये दक्षिण की तरफ सेना कूच करती थी। और दक्षिण में सर्वाधिक जो महत्वाकांक्षी अटैक हुआ है अलाउद्दीन खिलजी का, वो गुजरात के ऊपर हुआ है। किसके ऊपर? गुजरात के ऊपर। तो अलाउद्दीन खिलजी की सेना गुजरात कूच करने वाली थी और अलाउद्दीन खिलजी की सेना को चाहिए रास्ता, लेकिन शाही सेना जहां कहीं से भी गुजरती थी लाव लश्कर के साथ में, अपने खूंखार हथियारों के साथ में, घोड़ों के साथ में, हाथियों के साथ में, तो वहां पनपने वाली पूरी की पूरी सर्वस्व संपूर्ण फसलों को चौपट करके रख दिया जाता था। क्योंकि अब जालोर से निकलने वाले तो जालोर में तत्कालीन शासक बताया जाता है कानड़ दे सोनगरा। अब हम इस कंडीशन को संपूर्ण आधार सहित पढ़ लेते हैं। अब हम बात कर लेते हैं जालोर का इतिहास, अर्थात जालोर का इतिहास हमें पढ़ना है तो जालोर के ऐतिहासिक स्रोत कौन-कौन से देखने को मिलते हैं, इनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं जालोर इतिहास के बारे में। तो जालोर इतिहास के बारे में जब हम बात करते हैं तो जालोर इतिहास को पढ़ने के लिए ऐतिहासिक स्रोत कौन-कौन से हमें देखने को मिलते हैं। स्रोत यानी साधन, इतिहास को जानने के स्रोत हमें कौन-कौन से देखने को मिलते हैं जालोर इतिहास के साथ में। तो सर्वप्रथम बात आता नंबर एक, जो स्रोत आता है उसका नाम है कानड़ दे सोनगरा। कानड़ दे सोनगरा पहला जो स्रोत हमें देखने को मिलता है वो है आपके कानड़ दे प्रबंध, कानड़ दे प्रबंध। और दूसरा जो स्रोत देखने को मिलता है वो है आपके वीरमदेव सोनगरारी बात, वीरमदेव सोनगरा री बात। ये पहला ऐतिहासिक स्रोत हमें देखने को मिलता है और इसका जो लेखक है वो है आपके पद्मनाथ। क्या नाम? पद्मनाथ। तो पहला ऐतिहासिक स्रोत हमने जान लिया है, दूसरा भी जान लिया है, तीसरा जो ऐतिहासिक स्रोत हमें देखने को मिलता है वो लिखता है फरिश्ता, और फरिश्ता के द्वारा जो लिखा गया है तारीख ए फरिश्ता, तारीख ए फरिश्ता, तारीख ए फरिश्ता। फरिश्ता एक इतिहासकार हुआ है, इसने भी जालोर इतिहास के बारे में डिटेल लिखी थी। चौथा जो इतिहासकार आता है उसका नाम है आपके नैणसी, और नैणसी ने जो ग्रंथ लिखा है नाम आता है नैणसीरी ख्यात। नैणसीरी ख्यात किसने लिखी थी? स्वयं नैणसी ने लिखी थी। और एक ग्रंथ लिखा था मारवाड़ रे परगनारी, मारवाड़ रे परगनारी विगत, जिसमें मारवाड़ के राठौड़ वंश की डिटेल हमें पढ़ने को मिलती है। पांचवा जो स्रोत हमें देखने को मिलता है नैणसी के अलावा वो है आपके खजाइन उल फुतूह, खजाइन उल फुतुह, खजाइन उल फुतुह के नाम से जाना जाता है और इसका रचनाकार बताया जाता है खुसरो, अर्थात अमीर खुसरो के नाम से इन्हें जाना जाता है। अब ये जो ऐतिहासिक स्रोत हमें देखने को मिलते हैं, हमने यहाँ पर ये नोट डाउन क्यों किए, क्योंकि इनका भी जिक्र बताया जाता है अलाउद्दीन खिलजी के साथ में संबंध बताया जाता है। चूंकि जालोर इतिहास पढ़ रहे हैं और स्पेशली हम पढ़ रहे हैं कानड़ देव सोनगरा के बारे में। किसके बारे में? कानड़ देव सोनगरा। कानड़ देव सोनगरा के बारे में हम बात कर रहे हैं तो कानड़ देव सोनगरा की जो कुल देवी बताई जाती है उसका नाम भी पूछा जा सकता है आशापुरा माता। और आशापुरा माता का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो नाडोल में बताया जाता है। कहाँ बताया जाता है? नाडोल बताया जाता है। चूंकि जालोर के ऊपर आक्रमण हमें पढ़ना है अलाउद्दीन खिलजी का, और मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना को गुजरात कूच करने के लिए मार्ग चाहिए था और मार्ग के चक्कर में जालोर का जो शाखा है वो शाखा हुआ था। लेकिन मैं ये बात पहले बता चुका हूं आपको कि जालोर दुर्ग को जीतने के लिए सबसे पहले जालोर दुर्ग की कुंजी को जीतना पड़ेगा और जालोर दुर्ग की कुंजी या फिर जालोर की संकटकालीन राजधानी जो कहलाती है वो है नाम सिवाना का। किसका? सिवाना के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी पढ़ लेते हैं। तो सिवाना जो दुर्ग हमें देखने को मिलता है इसके और अन्य क्या क्या नाम हमें देखने को मिलते हैं, तो सिवाना दुर्ग के अन्य नाम इसे कुंभड़ दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। इसे कुंभड़ दुर्ग भी कहा जाता है, इसे कुंभाना दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। अब कुंभाना दुर्ग के ऊपर अटैक होना स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि जीतना है जालोर को। अब जीतने के लिए गतिविधियां कौन-कौन सी बनी है तो सुनिए आप। सर्वप्रथम हम बात कर लेते हैं सिवाना के बारे में। तो सिवाना दुर्ग के ऊपर अटैक जो होता है अलाउद्दीन खिलजी का, ये अटैक को बताया जाता है तेरह सौ आठ ईस्वी के अंदर। अब सिवाना दुर्ग के ऊपर अटैक होता है तो यहाँ पर केसरिया करने वाले शासक का नाम भी आपसे पूछा जा सकता है, तो नाम आता है सातल देव। क्या नाम? सातल देव के नाम से जाना जाता है। और अगर बात करें जोहर की, तो जोहर किया था मैणादे, और मैणादे के साथ में जो जोहर करने वाली नारियां बताई जाती है सिवाना दुर्ग की, उसका नाम उमा दे के नाम से भी जाना जाता है। तो दो रानियों ने यहाँ पर जौहर व्रत को अनेकानेक वीरांगनाओं के साथ में जौहर व्रत को धारण किया और केसरिया करने वाले बताए जाते हैं सातल दे। और यहाँ पर जो विश्वासघात का जो काम किया है, विश्वासघात, विश्वासघात जो किया है ये किस व्यक्ति ने किया है, तो विश्वासघात करने वाला जो प्रमुख व्यक्ति बताया जाता है उसका नाम बताया जाता है बावले। अब बावले जो हैं ये जा मिला था अलाउद्दीन खिलजी की सेना के साथ में, जिसके कारण सिवाना का प्रथम शाखा हुआ, कब हुआ? 1308 ईस्वी के अंदर। अब सिवाना का जो नाम बदलकर अलाउद्दीन खिलजी ने क्या नाम रखा? सिवाना का नाम रखा है खैराबाद। क्या नाम? अगर दूसरे नामों की अगर डिटेल पूछ ली जाए तो चित्तौड़गढ़ का नाम खिजराबाद, सिवाना दुर्ग का नाम खैराबाद, जालोर का नाम रखा गया जलालाबाद, मुगल काल में जयपुर का नाम रखा गया मोमिनाबाद और मथुरा का नाम देखने को मिलता है इस्लामाबाद। क्या नाम? इस्लामाबाद के नाम से भी जाना जाता है। तो जालोर दुर्ग की कुंजी सिवानागढ़ के बारे में हमने पढ़ लिया, लेकिन यह जो अटैक हुआ 1308 ईस्वी, यह ही यह पृष्ठभूमि तैयार करती है जालोर के ऊपर अटैक होने की। तो जालोर दुर्ग के ऊपर अटैक क्यों होना बताया जाता है अलाउद्दीन खिलजी का, इसके बारे में भी संपूर्ण डिटेल हम पढ़ने जा रहे हैं। तो सुनिए आप, यह जो ऐतिहासिक स्रोत पढ़े हैं हमने, इनके अकॉर्डिंग ही बात कर लेते हैं। तो सर्वप्रथम हम बात कर लेते हैं फरिश्ता के अनुसार। तो जब अलाउद्दीन खिलजी की सेना यहां से कूच करना चाहती थी, अलाउद्दीन खिलजी ने पैगाम भेजा है कान्हड़देव सोनगरा के पास में, लेकिन सोनगरा ने रास्ता देने से मना कर दिया। लेकिन दरबारी जो हैं कान्हड़देव सोनगरा के, इनको समझा बुझा कर इस बड़े लाव लश्कर वाली सेना से मुकाबला करने के काबिल नहीं थे ये राजपूत, इसलिए कान्हड़देव सोनगरा को समझाया गया कि अलाउद्दीन खिलजी से बगावत नहीं, संधि कर लेते हैं ताकि मामला बिगड़े नहीं। और ऐसी कंडीशन के अंदर कान्हड़देव सोनगरा जो है ये संधि वार्ता के लिए कहा जाता है? अलाउद्दीन खिलजी के पास में। कहा जाता है? अलाउद्दीन खिलजी के पास में संधि वार्ता के लिए जाता है। अब अलाउद्दीन खिलजी अपने दरबार के अंदर कान्हड़देव सोनगरा को देखकर उसका आदर सत्कार करने की बजाय टोंट मारना शुरू कर देता है, उलाहना देना शुरू कर देता है और किसी न किसी बात को बड़ा चढ़ाकर वो पेश करना चाहता है ताकि कान्हड़देव सोनगरा बुरा माने और इन दोनों के मध्य लड़ाई हो जाए और राजपूत नीचा देखने के काबिल हो जाए। ऐसी स्थिति में अलाउद्दीन खिलजी ने अपने भरे दरबार के अंदर ये बात बतानी शुरू की कि राजपुताना में एक भी वीर ऐसा है जो मेरी तलवार का मुकाबला कर सके, कोई वीर बचा है क्या जो मेरी तलवार का मुकाबला कर सके? तब कान्हड़देव सोनगरा ने उस बात का खंडन किया कि अलाउद्दीन खिलजी, इन हाथों ने हथियार छोड़े हैं, चलाना नहीं भूला हूं, और अगर मुझसे दो दो हाथ ही करने हैं तो जालोर स्थित आ जाना सुकड़ी नदी के किनारे, हम वहीं मिलेंगे। और इस संधि वार्ता को यहीं पर खत्म करके कान्हड़देव सोनगरा वापस आ गया। यह बात लिखता है फरिश्ता। लेकिन संधि के बारे में नैणसी भी लिखता है संधि के बारे में, लेकिन कान्हड़देव सोनगरा की जगह कान्हड़देव सोनगरा ने अपने पुत्र वीरमदेव सोनगरा को भेजा। कहाँ, किसको भेजा? वीरमदेव सोनगरा को भेजा है दिल्ली दरबार के अंदर अलाउद्दीन खिलजी के पास में संधि वार्ता के लिए। कहते हैं इतिहासकार कि वीरमदेव सोनगरा, पद्मनाथ बताते हैं अपने वीरमदेव सोनगरा की बात में कि वीरमदेव सोनगरा जो हैं ये कद काटी और मंदल युक्त शरीर, हट्टा कट्टा शरीर वाला एक नवयुवक बताया जाता है और चेहरे पर ओजस्वी और तेज था, कोई भी देखकर इसे मोहित हो जाता था। जब बड़े दरबार में पहुंचा है वीरमदेव सोनगरा, कौन लिखता है? नैणसी लिखता है। जब बड़े दरबार में वीरमदेव सोनगरा संधि वार्ता के लिए पहुंचा है तो उसी दरबार के अंदर पुत्री फिरोजा जो है, फिरोजा ने किसको देखा है? वीरमदेव सोनगरा को देखा। और फिरोजा पुत्री जो है देखते ही देखते वीरमदेव सोनगरा को अपना मन दे बेटी और इसे अपना पति मान लिया और मन ही मर्द मन ये धारणा पैदा कर ली कि अगर मैं निकाह करूंगी तो वीरमदेव सोनगरा के साथ में, अन्यथा किसी के साथ में नहीं करूंगी। और वह इसके वीरमदेव सोनगरा की आओ भगत में लग गई। फिरोजा पूरी की पूरी मोहित हो गई हैं वीरमदेव सोनगरा के ऊपर। और वीरमदेव सोनगरा को जब इतना महत्व दिया गया फिरोज फिरोजा के द्वारा, और जब बात आई है अपने इजहार इश्क का, तो वीरमदेव सोनगरा ने फिरोजो को फिरोजा को मना कर दिया कि मैं तुझसे शादी नहीं करूंगी। ऐसी हालत में फिरोजा रोती बिलखती हुई अपने पिता के पास में पहुंची है। पिता अलाउद्दीन खिलजी को बोला कि पिताजी अगर मैं शादी करूंगी तो वीरमदेव सोनगरा के साथ में करूंगी, नहीं तो मैं शादी नहीं करूंगी। पिता ने बोला बेटी टेंशन ना ले, बुलाया जाएगा अभी वीरमदेव सोनगरा को। जब वीरमदेव सोनगरा को बुलाया गया और पूछा गया क्या इस गले के लिए हार चाहिए या तलवार चाहिए, सोचकर बता देना सुबह में। अब वीरमदेव सोनगरा के पास में कोई कंडीशन बची नहीं। वीरमदेव सोनगरा ने यहां से भागने को ही उचित माना और रातों रात भागकर ये वीरमदेव सोनगरा कहां पहुंचा है? जालोर पहुंचा है। जालोर पहुंचकर जब जालोर पहुंचा है वीरमदेव सोनगरा, तब अलाउद्दीन खिलजी यहां पर अटैक करने की सोच रहे हैं। समय बताया जाता है जालोर के ऊपर जो अटैक किया जाता है अलाउद्दीन खिलजी का समय बताया जाता है तेरह सौ ग्यारह ईस्वी। और जालोर का जो दुर्ग बताया जाता है यह भी अभेद दुर्ग बताया जाता है। कौन लिखता है ये बात? लिखने वाला जो इतिहासकार बताया जाता है उसका नाम है हसन निजामी। हसन निजामी ने लिखा है कि जालोर दुर्ग के दरवाजे आज तक कोई भी आक्रमणकारी नहीं खोल पाया था। अलाउद्दीन खिलजी जो है अपने लाव लश्कर को तैयार करता है और अटैक करने की योजना शुरू कर देता है जालोर के ऊपर। और एक बहुत ही खूंखार व्यक्ति को ढूंढा जाता, नाम है कमालुद्दीन गुर्ग। कमालुद्दीन गुर्ग की सेना के नेतृत्व में जालोर के ऊपर अटैक होने वाला है। अब मैंने पहले बता दिया है कि जालोर दुर्ग जो है यह अभेद दुर्गों की श्रेणी में आता है, क्योंकि इसे भेदना बहुत ही टेढ़ी खीर बताया जाता है। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी अपनी लाव लश्कर जो सेना है इसके अंदर बहुत सारे खूंखार हथियार भी रखता था, जैसे डेंकुली है, अरारदा है, मगरबी है या मरकटी है। बहुत ही खूंखार बड़े बड़े पत्थर बरसाने वाले औजार भी जो शस्त्र हैं वो भी रखा करता था अलाउद्दीन खिलजी। लेकिन बात नहीं बनी। लेकिन कान्हड़देव सोनगरा के साथ में इस दुर्ग के अंदर विश्वासघात करने वाला जो बताया जाता है वो बताया जाता है आपके दहिया बीका। दहिया बीका, दहिया बीका ने कान्हड़देव सोनगरा के साथ में विश्वासघात किया और जालोर दुर्ग जो है इसकी खुफिया सुरंग जो है इस सुरंग का पता बता दिया है किसको? अलाउद्दीन खिलजी की सेना को लोभ में आकर। और जब लोभ में जब इसको धन दौलत मिला तो लौटकर घर पहुंचाया, पत्नी से खुशी का इजहार किया कि मुझे इतना धन दौलत मिला, लेकिन पत्नी ने उसकी बात ना सुनी, सीधा दौड़कर किसको बताने के लिए दौड़ी है? कान्हड़देव सोनगरा के पास में अपनी अर्जी पहुंचाने के लिए दौड़ी कि मेरा पति जो है इसने अपना ईमान बेच दिया है। ऐसी कंडीशन के अंदर, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। लेकिन देर होने से पहले ये गतिविधि बताई जाती है कि जब भी शाही सेना मुसीबत में होती है तो अपने खुफिया रास्ते से निकलकर किसी भी सुरक्षा स्थान, सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाती हैं और हर एक दुर्ग के नीचे सुरंग बना करती थी जिसमें जो नारियां हैं, वीरांगनाएं हैं या फिर बुरे वक्त के अंदर ये शाही सेना या फिर राज परिवार पूरा निकल जाता था। और ऐसी स्थिति में कान्हड़देव सोनगरा ने रातों रात आदेश दिया कि शहर में जितने भी राई है किसी भी दाम में मिले राई को खरीद कर लेकर आ जाइए। राई वह दाना है जो दलदली इलाकों के अंदर या फिर कीचड़ युक्त क्षेत्र में फेंक दिए जाने के बाद में रातों रात उग जाता है और पद चिन्हों का पता नहीं चलता। लेकिन देर हो गई थी। कान्हड़देव सोनगरा जब इस सुरंग के अंदर जाने वाले थे तो राज परिवार को घेर लिया गया है शाही सेना के द्वारा, लेकिन कान्हड़देव निकलने में सफल रहे। इतिहासकार कहते हैं कान्हड़देव सोनगरा ने अपना सर जाकर अर्पित कर दिया माँ आशापुरा माता को और वीरमदेव सोनगरा को पकड़कर जीवित इसका गला काटकर सुबुर्त ए फिरोजा, फिरोजा को लेकर ले जाकर बताया बेटी फिरो वीरमदेव सोनगरा। उसी हालत में फिरोजा ने सिर पकड़कर रोना शुरू कर दिया और पूरे मान सम्मान के साथ में फिरोजा ने वीरमदेव सोनगरा के सिर का अंतिम संस्कार किया और नर और यमुना नदी में कूदकर इसने अपने आप को खत्म कर दिया। तो साथियों, हमने अलाउद्दीन खिलजी के रणथम्भोर दुर्ग के ऊपर हुए अटैक, चित्तौड़गढ़ के ऊपर हुए अटैक, सिवाना दुर्ग के ऊपर हुए अटैक और अंत में जालोर दुर्ग के ऊपर हुए अटैक की ऐतिहासिक जानकारी पढ़ ली। अलाउद्दीन खिलजी के साथ में राजपुताना का जो अभियान है, इसमें एक तीर दो निशाने वाली बात हो गई। अलाउद्दीन खिलजी के संपूर्ण ऐतिहासिक जानकारी के बारे में भी हमने पढ़ लिया। साथ ही राजस्थान के जौहर, केसरिया, शाके आदि के बारे में भी हमने गहन विश्लेषण किया। साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।